पिछले दो सालों में कोरोना ने पूरी दुनिया को थाम रखा था। जो जहां था वही रुका हुआ था, जिंदगी रुक सी गई थी। लेकिन अब जब कोरोना का प्रकोप कम होना शुरू हुआ है तो लोग भी अपने काम में जुट चुके हैं। चाहे वो स्कूल हो, दफ्तर हो, व्यवसाय हो या फिर पिकनिक, आउटिंग या तीर्थ यात्रा ही क्यों ना हो, हर जगह लोग अपने काम में जुट चुके हैं। कोरोना की वजह से दो साल बाद बहाल हो सकी Chaar Dham Yatra में अब तक नब्बे से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर ये मौतें क्यों हो रही हैं। पच्चीस मई तक लगभग अस्सी लोगों की मौत के कारण को लेकर स्वास्थ्य विभाग के पास कोई जवाब नहीं है। माना ये जा रहा है कि जो लोग पहले से किसी बीमारी से पीड़ित हैं वो ही सबसे ज़्यादा इसके शिकार हुए हैं। यानी कि जिन लोगों को पहले से ही ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ जैसे स्वास्थ्य संबंधी गंभीर शिकायतें थी, उन्हीं की मौत हो रही है। लेकिन अब हेल्थ एक्सपर्ट इन मौतों के पीछे कोरोना वायरस के असर का भी अंदेशा जता रहे हैं। चौबीस घंटे के अंदर kedarnath yatra में दो और तीर्थ यात्रियों की मौत हो गई है। मौत की वजह हार्ट अटैक बताई जा रही है। चार धामों में सबसे ज्यादा मौत kedarnath धाम में हुई है। बावजूद इसके स्वास्थ्य विभाग अलर्ट नजर नहीं आ रहा। आपको बता दें कि kedarnath yatra के दौरान अब तक चालीस से ज्यादा तीर्थ यात्रियों की मौत हुई है। चार धामों में सबसे कठिन यात्रा बाबा kedarnath की है, जहां पहुंचने के लिए गौरीकुंड से अठारह किलोमीटर की चढ़ाई चढ़कर पहुंचना पड़ता है। ज्यादातर श्रद्धालु आस्था और विश्वास के साथ पैदल ही यात्रा करना पसंद करते हैं, जिस वजह से रास्तों में उनकी तबीयत खराब हो जाती है और उन्हें दिक्कतें होने लगती हैं। इसके अलावा यात्रा के दौरान तीर्थ यात्रियों को ऑक्सीजन की कमी से भी जूझना पड़ता है। चिकित्सा अधिकारियों की माने तो शुक्रवार को सोलह सौ पचहत्तर श्रद्धालुओं का हेल्थ चेकअप और उपचार कराया गया, जिसमें बारह सौ आठ पुरुष और चार सौ सड़सठ महिलाएं शामिल हैं। अब तक ओ पी डी के माध्यम से चालीस हजार तीन सौ इक्यावन श्रद्धालुओं का हेल्थ चेकअप और उपचार किया गया है, जबकि इक्यानवे यात्रियों को ऑक्सीजन उपलब्ध कराई गई। यात्रा के दौरान अब तक नौ सौ पैंतीस यात्रियों को ऑक्सीजन उपलब्ध कराया गया है। स्वास्थ्य विभाग के निर्देश है कि यात्रा से पहले चमोली, रुद्रप्रयाग और उत्तरकाशी में पचास साल से ज्यादा उम्र के लोगों की हेल्थ स्क्रीनिंग अनिवार्य रूप से हो। उनका कहना है कि ऊंचाई वाले इलाकों में ऑक्सीजन की कमी का सबसे ज्यादा असर हार्ट, लंग्स और माइंड पर ही पड़ता है। चूंकि कोरोना का असर भी संक्रमित लोगों के इन्हीं अंगों पर ज्यादा रहा, इसीलिए हृदय, फेफड़ों और मस्तिष्क पर कोविड के प्रभावों से जूझ रहे मरीज कम ऑक्सीजन वाले इलाकों में ना जाएं। उन्होंने कहा कि लोगों को सेहत का पूरा ख्याल रखना चाहिए। यात्रा तभी करें जब पूरी तरह खुद को स्वस्थ और फिट महसूस करें। kedarnath yatra में तीर्थयात्री गर्म कपड़े लेकर नहीं आ रहे हैं, जिसकी वजह से भी उन्हें दिक्कतें हो रही हैं।
तीर्थ यात्रियों को सलाह दी जा रही है कि वो पूरी तैयारी के साथ kedarnath yatra पर आए। यात्रा को लेकर तीर्थ यात्रियों को धैर्य रखने की जरूरत है। आपको बता दें कि kedarnath yatra अक्टूबर नवंबर तक चलनी है। ऐसे में श्रद्धालुओं को पूरी तैयारी और संयम के साथ यात्रा करनी चाहिए।